हेलो गाइज आज हम कीबोर्ड की सफाई करेंगे कई वार क्या होता है कीबोर्ड की कीज नहीं चलती कुछ वो होता है आपके डस्ट के कारण जा कई वार लिउकड वगारा गिर जाए इस पे तो आपको खोल के फिर साफ करना पड़ता है तो सबसे पहले यह कीबोर्ड की बैक साइड है स्क्रिव खोलेंगे यह आप देख सकते हैं स्क्रिव यह कुछ स्क्रिव है जो आपको सारे खोलने पड़ेंगे यह मैं खोल चका हूँ यह रहे काफी हैं छोटे बड़े हैं यह जो मैंने कीबूर्ड खुला है फ्रंट एक का है यह अब मैं इसको दखाता हूं आपको यह कीबूर्ड यह अंदर से ऐसा होता है इसको आप खोल सकते हैं निकाल लो फिर यह इसमें तीन लेयर होती है एस एक और एक होगी इसके बीच में यह जो सरक्ट है सरक्ट उपर वाली और नीचे वाली टोटल होगी तीन लेयर एक इसमें कोई सरक्ट नहीं है बीच वाली में और यह तीसरी तो क्या होता है, यहां पर dust जो किसे भीक फॉत किसेे स्वात हैं तो आप कपटे से लूगिंगे अगर अगरा कोई लूंक्ट गिरा हैं तो पहले गीला कपड़ा फिर इसे क्लीन करके उसको फिर दूप में ड्राइ करें ड्राइ करने के बाद फिर ठीक हो जाएगा, ठीक, तो होता क्या है, यह है आपकी कीज, यह दिखा दूँ, यह ऐसे है, इसके नीचे कीज है, जब वो प्रेस करते हम ऐसे, तो यह वाला पैड प्रेस हो जाता है, और यह इस सर्कुट पे आता है, इस पे, इस सर्कुट पे आ गया, यहाँ पे बीच बाली शीट में होल है, और एक उपर सर्कुट है, तो जब वो प्रेस होगा, यह वाला प्वाइंट, उस प्वाइंट से टाच हो जाएगा, जब टाच हो जाएगा, तो सर्कुट जुट जाएगा, सिगनल चला जाएगा, यहाँ प आपके controller रहता है और microprocessor रहता है फिर signal इस wire से computer की तरफ जाता है एक बार फिर में repeat करता हूँ इसमें कहा है matrix है पूरा circuit का matrix है इस sheet में second वाली में कुछ नहीं है holes है यह देखिए और एक है नीचे तो तीन layer है जब यह key press होगी यह वाला dot इस dot से मिल जाएगा यहाँ पर तो circuit बन गया जुड़ गया circuit जब जुड़ गया तो यहाँ से signal जाएगा यहाँ पर यह मैंने आपको पहले explain कर दिया है बस clean करना है इसको इस layers को clean करो clean करने के बाद वैसी आप लगा दो यह देखो यह यहाँ पर लग गया यह यहाँ पर लग गया उसके बाद इसको बंद करना है और दवारे screw लगा देने है दूसरी side मैं आपको दुखा दूँ जो नीचे की है side वो यह रही वो यह आप मैंने बताया था यहाँ से press होगा वो नीचे जो रबड लगी है वो प्रेस होके बिंदू पे टकराएगी और सरकटाब का चलेगा फिर सिगनल जाएगा फिर उसको तरफ और एक बार मैं और बताऊं एक बात किसी किसी में यह वाले जो हैं यह रबड है जो एक ही मैट होता है पूरा इसमें तो ऐसा यह लग लग है जैसे यह देखो मैं इसको नकाल पा रहा हूँ ऐसे उसके दुबारे फेट कर दो किसी किसी कीबोर्ड में पूरे का पूरा जे रबर बैंड एक ही होता है इसको क्लीन कर दो इसको क्लीन कर दो और आपका कीबोर्ड चल जाएगा अगर कोई और टेक्निकल फॉल्ट ना हुआ तो चलेगा थैंक यू गाइस